YouTube channel. आज देखिए मैं आपको तीन टक्स वाला बिना बेल्ट का ब्लाउज की कटिंग बताऊंगी। तो जो ये मेरा सिला हुआ ब्लाउज है उसको देखिए मैंने डबल कर दिया है, फिर से फोल्ड कर दूंगी। इसका नाप लेने का तरीका और आपको कटिंग करने का तरीका बताऊंगी। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे जो बगल की गोलाई है यहाँ पे एक सीधी लाइन खींच दीजिए। ये देखिए यहाँ पे मैं लाइन कर दूंगी और ये जो फिटिंग की सिलाई है यहाँ पे मैं लाइन कर दूंगी, देख सकते हो। सबसे पहले देखिए लंबाई का नाप लूंगी, तो शोल्डर से लगा के कमर तक की लंबाई इस कपड़े को खींच के लेना है। देखिए साढ़े तेरह इंच लंबाई है तो मैं एक इंच एक्स्ट्रा लूंगी, साढ़े चौदह इंच। तो यहाँ पे देखिए मैं साढ़े चौदह इंच पे एक मार्क कर दूंगी। और ये देखिए आप इसी ब्लाउज को इसके लेवल में जो पीछे का गला है वो बंद भाग के लेवल में देख के यहाँ पे देखिए ऐसा नहीं होना चाहिए, उसको खींच दीजिए और ये गला ऐसे अच्छे से सेट कर दीजिए। और आप इस जो सिलाई वाला भाग है इस सिलाई से और ये बंद भाग तक आप देखेंगे कितना है, छः इंच है। तो इसमें डोरी लगी हुई है तो मैं पूरा छः इंच लूँगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी देखिए शोल्डर कितने इंच है, तीन इंच का कंधा है। तो आप इसको छः इंच की पहले लाइन खींच देंगे और तीन इंच पे एक मार्क कर देंगे जो कंधे का। अभी देखिए कंधे से छाती तक की लंबाई, जो इसको बोलेंगे कंधे से बगल तक की लंबाई कितना है, ये साढ़े पाँच इंच है। आप देख सकते हो इसकी सीध। यहाँ पे मैं साढ़े पाँच इंच पे एक मार्क कर दूंगी। ये देखिए मैंने लाइन कर दी है। अभी ये देखिए ये जो फिटिंग की सिलाई है यहाँ से मैं इसका सीध देखूंगी साढ़े सात इंच, तो यहाँ पे मैं साढ़े सात पे एक मार्क कर दूंगी और इसी से ही मैं बगल की गोलाई का नाप दे दूंगी और आधा इंच ऊपर छोड़ दूंगी सिलाई का। अभी देखिए यहाँ से लगा के यहाँ तक मैं साढ़े छः इंच की फिटिंग है, साढ़े छः इंच, तो यहाँ से मुझे साढ़े छः इंच होना चाहिए। तो आप देख सकते हो बरोबर साढ़े छः इंच आ गया है। अभी देखिए मैं दो इंच एक्स्ट्रा ले लूँगी सिलाई का, आप चाहे तो डेढ़ इंच ले सकते हो। अभी देखिए पूरा देखेंगे साढ़े नौ इंच आया है, ये देखिए साढ़े नौ इंच, तो मैं आधा इंच कम कर दूंगी कमर के लिए। इसमें आपको टक्स का भी साथ में ऐड हो गया, इसमें कमर देखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे डायरेक्ट मिला दूंगी और यहाँ से देखिए चार इंच पे एक मार्क कर दूंगी और साढ़े चार इंच या चार इंच टक्स की लंबाई में लेंगे। ये देखिए अभी पीछे का गला मैं नीचे से नापूंगी कितना इंच है, दो इंच है, तो आधा इंच एक्स्ट्रा ले लूंगी, ढाई इंच रखूंगी। तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे मैं तीन इंच की लाइन खींच दूंगी और इसी लाइन को यहाँ से मिला दूंगी और यहाँ से देखिए गोलाई का शेप दे दूंगी। अभी ब्लाउज को कट कर दूंगी मैं। अभी देखिए ये मैंने पीछे का भाग पहले रख दिया है इसके ऊपर। आप इसको सेट कर सकते हो, कैसे भी एडजस्ट होता है उस हिसाब से। यहाँ से मेरी स्लीव निकल जाएगी, इसके अकॉर्डिंग मैंने इसको सेट किया है। तो आप इसको बरोबर इस तरह से पहले रख दीजिए और बगल की गोलाई है जो आर्मोल की गोलाई, वो सेम टू सेम इसी तरह से शेप दे देंगे। और यहाँ पे जो शोल्डर जितना रखा था सेम इसी तरह से लाइन कर दूंगी मैं। और ये देखिए जो पूरी लंबाई है उस पर एक निशान कर दूंगी। तो पूरी लंबाई से मैं एक इंच नीचे लूंगी क्योंकि इसमें मैं बेल्ट नहीं बनाऊंगी और टक्स के लिए मुझे एक इंच एक्स्ट्रा लेना है तो उसका ले लूंगी। और यहाँ से देखिए जो मैं तिरछा लाइन नहीं करूंगी, ये जो हाथ की गोलाई है बगल की गोलाई, उसको मैं सीधी लाइन ले लूंगी और इसको मिला दूंगी। और ये देखिए जो कमर है इस पीछे वाले भाग में, तो कमर देखिए कितना है, ये नौ इंच है। तो यहाँ से मुझे दस इंच पे एक मार्क करना है, एक इंच एक्स्ट्रा लूंगी टक्स के लिए। आप देख सकते हो मैंने सीधा लाइन खींचा है, बगल की गोलाई लेके सीधी लाइन कर दी है और इस कमर के अकॉर्डिंग एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है, एक इंच लंबाई में और एक इंच कमर की चौड़ाई में। अभी इसको मैं हटा दूंगी। और ये जो मेरी बगल की गोलाई है उसके सेंटर में बरोबर आधा इंच पे एक मार्क कर दीजिए। और यहाँ से जो मार्जिन रखा था डेढ़ या दो इंच, उस पे सेम एक निशान कर दीजिए। और यहाँ से हल्का हल्का ऊपर से शेप दे देंगे और यहाँ पे इधर लाके मिला देना है। ये दो इंच सेम उसी पे रहना चाहिए। अभी देखिए यहाँ पे मैं छः इंच की सीधी लाइन कर दूंगी। आपको गला आगे का ज़्यादा डीप चाहिए तो साढ़े छः पे ले सकते हो। छः इंच नॉर्मल गला है और तीन इंच ये वाली लाइन लेनी है जो ये सबके लिए फिक्स है। और यहाँ से देखिए मैं गोलाई का शेप दे दूंगी।
और ये जो मैंने दस पे निशान किया है, यहाँ पे देखिए मैं सीधी लाइन मिला दूंगी। अभी इस लाइन को वापस देख लेंगे, मुझे दस इंच चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैं हल्का सा तिरछा ले लूंगी। यहाँ से आप ऐसे तिरछा नहीं कर सकते, यहाँ से अंदर की तरफ तिरछा कर सकते हो। अभी देखिए जो ये वाला ब्लाउज है सिला हुआ, इसमें मैं ये जो टक्स लगा हुआ है उसको देखिए पकड़ के ये जो कंधे वाला भाग है यहाँ से एक मैं निशान कर दूंगी। अभी देखिए इसके सीध में मैं चार इंच पे एक मार्क कर दूंगी और ये लाइन पूरा नीचे सीधा जाने दूंगी। अभी देखिए इसी लाइन से मुझे डेढ़ इंच इधर एक निशान करना है, डेढ़ इंच पे, और इधर मैं दो इंच का निशान करूंगी और नीचे की साइड में मैं एक इंच पे एक निशान कर दूंगी। अभी देखिए इन दोनों तरफ आधा आधा इंच का गैप रहेगा। तो ये मेरा पहला टक्स हो गया है और यहाँ से मैं लाइन कर दूंगी। ये मेरा दूसरा टक्स हो गया है। सिलाई करते समय इससे आगे नहीं आना है और ये जो लाइन है इसके आगे नहीं आना है। ये जो दो इंच है यहाँ पे मैं तीसरा टक्स ले लूंगी आधा आधा इंच पे। ये पूरी लंबाई से सेंटर से नीचे की तरफ जाना चाहिए, सेंटर के ऊपर नहीं आना है। और इधर भी आप निशान करो तभी सेंटर से नीचे की तरफ आएगा, ऊपर नहीं आएगा। तो आप देख सकते हो सेंटर से बरोबर थोड़ा नीचे है, ऊपर की साइड में नहीं है। अभी मैं इसको डायरेक्ट कट कर दूंगी। देखिए बहुत इजी है, पीछे का भाग रख के आप आराम से उसको दो मिनट में कट कर सकते हो। ये देखिए अभी मैं sleeve की cutting करूंगी तो आप देख सकते हो मैंने एकदम पतला बॉर्डर की तरह ये कपड़ा है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं। इनको sleeve बहुत छोटी चाहिए, इसके लिए मैंने ये कपड़ा बहुत छोटा था तो ये छोटी sleeve के लिए आराम से बन जाए, इसके लिए मैंने इसकी cutting की है। अगर आपको sleeve लंबी करनी है तो इतना छोटा कपड़ा नहीं चलेगा, आधा मीटर से भी कम था। ये देखिए इनकी sleeve की लंबाई है ढाई इंच है, तो मैं साढ़े तीन इंच लंबाई लूँगी। तो ये जो कपड़े का बंद भाग है यहाँ पे मैं साढ़े तीन पे निशान कर दिया और दो इंच पे एक और निशान करूँगी। आप देख सकते हो ये कपड़े का बंद भाग है। अगर आपको ये निशान का आइडिया नहीं आए तो आप जो साइड की सिलाई है इसको देख सकते हो। ये देखिए ये पौने इंच पे रेडी है, तो यहाँ पे आपका डेढ़ इंच तक रहना चाहिए। ये देखिए अभी जो मैंने ये बगल की गोलाई है पीछे के भाग में देखिए आप cutting की थी जो मेरी साढ़े छः इंच पे आई थी और दो इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया था, तो साढ़े दो प्लस साढ़े आठ इंच। तो यहाँ पे पहले मैं साढ़े छः इंच पे एक मार्क कर दूंगी। इसी साढ़े छः इंच से मैं हल्का सा शेप दे दूंगी sleeve का और दो इंच एक्स्ट्रा मैं मार्जिन ले लूंगी।
अभी देखिए sleeve की चौड़ाई नाप लूँगी। ये जो खुला भाग है ये sleeve की चौड़ाई है, इसकी भी देखिए मैं फिटिंग के निशान लूँगी। sleeve फिटिंग है पाँच इंच पे, देखिए पाँच पे एक मार्क कर दूंगी और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है मुझे सिलाई के लिए। मैंने सब जगह दो दो इंच लिया है, तो इस तरह से मैं तिरछी लाइन कर दूंगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो कट वाला भाग है ये मैं वापस आगे का जो आधा इंच का शेप दूंगी उसमें एडजस्ट कर दूंगी। देखिए आपको मैं क्लियर बता देती हूँ, कभी ऐसा हो जाए तो आप इस तरह से कटिंग कर सकते हो। देखिए ये जो मैंने sleeve काटी है सेंटर में आप एक कट लगा दीजिए और इसको मैं आपको खोल के बताऊंगी। तो आप देख सकते हो इस तरह से ये आए हैं और इधर पूरा सीधा आया है। अगर इस तरह से आएगा, आप भले लंबी sleeve में भी ऐसा आ जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ये अपना आगे का भाग होगा। तो इसको मैं सेंटर में वापस आधा आधा इंच का जो अपना शेप देंगे ये चीज़ इसमें कट हो जाएगी और उसको सेट कर देगी। ये देखिए जब मैं sleeve को जॉइंट करूंगी तभी ये आगे की साइड में जॉइंट करूंगी। ये मैंने आगे का शेप दे दिया है। इस तरह से देखिए मेरी sleeve हो गई है।
ये देखिए मेरे ब्लाउज़ की कटिंग हो गई है। इस तरह से आप ब्लाउज़ की कटिंग कीजिए तीन टक्स वाले की, बिना बेल्ट की। तो आपको बहुत इजीली मैंने समझाया है। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें, न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन की घंटी को दबा के ऑल पे ज़रूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.